लॉट्स शूद बैक्स पेश करते हैं कंप्रीट कलेक्शन, सैंडल्स, शूद, हैंडबैक्स, ट्रावल बैक्स भी, फैंसी डिजाइन, हाई हील्स, कास्वल, ओफिस वेर, देली वेर, लॉट्स, शूद बैक्स, सेल्प मैनुफेक्शर हैं, अफॉर्डबल प्राइस के साथ आप टू 50% डिसकाउंट, तो आज जी आए, लॉट्स, शूद बैक्स मुम्बरा के गाउंदेवी इलाके में आज करीब 12 बज़े के आसपास आग लग गी, ये आग मुम्बरा बाइपास के किनारे फेके गए कच्रों में लगी थी, मगर इसके चपेट में टोरेंट पावर के बिजली के केबल आगे, अस्थानिये लोगों ने बताया कि किसी ने कच्रों में आग लगा दी थी, जिसके बाद आग धीरे धीरे फैलने लगी, हाल फिलहाल में ही लगाए गए टोरेंट पावर द्वारा जो बिजली के केबल है, आग ने उसे अपने चपेट में ले लिया, वहीं अस्थानिये लोगों में भी आग लगने से काफी भय का माहौल हो गया कि कहीं आग पूरे इलाके में ना फैल जाए, इसके लावा पास में ही बने कुछ जोपड़े जो तूटे हुए थे, आग उनमें भी धीरे धीरे फैलने लगी, इलेक्ट्रिक के जो केबल हैं उनमें ब्लास्ट होना सुरू हो कि इसके पहले ही टोरेंट पावर को इस आग के बारे में जानकारी दे दी गई और गाउदे भी इलाके की बिजली काड़ दी गई, मगर आग से बिजली के पूरे केबल जल कर राख हो गए हैं, हलाकि अस्थानिये लोगों ने आग लगने की सूचना दमकल विभाग को भी दे दी थी और मौके पर पहुँची दमकल विभाग के टीम ने फैलते हुए आग को बुझाने का काम शुरू किया, वक्त रहते आग पर काबू पा लिया गया, वरना ये आग एक बड़ा रूप भी ले सकता था, बताय जा रहा है कि मुम्रा बाइपास से सटे गाउदेवी इलाके के लोग बाइपास की किनारे ही कचरा फेकते हैं, हलाके कुछ जगों पर जो कचरा फेका जाता है, वहाँ से मनपा कर्मचारी कचरा उठाते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसी जगा कचरा फेक देते हैं, जो धीरे-धीरे कचरों का अमबार बन जाता है, और इसी तरह का यहाँ पर कचरा पड़ा हुआ था, जिसमें किसी ने आग लगा दी और ये घटना सामने आई।